हलो फ्रेंड्स फार्मिसी पॉइंट में स्वागत है आपका तो पिछली वीडियो में हमने बताया था जो ड्रग एफेक्टिंग आफ रेस्पारेटरी सिस्टम का जो कटागरी थी एक्सपेक्टोरेंट उसकी तुलसी ड्रग बताई थी आज हम बताने वाले बालसमाव आप यह भी ड्रग एफेक्टिंग आफ रेस्पारेटरी सिस्टम से भी बिलौंग करती है तो पिछली वीडियो में हमने तुलसी बताई थी आज हम बताने वाले हैं तो लू बालसमाव तो इसका सिनोनोम हो गया बालसमाव तो लू और वाइलिजकल सोर्स हो गया इसका मायरोज लू बालसमाव तो यह हमने पिछली वीडियो में बताया था अगर आप थीओरी में लिखना चाहें तो थीओरी भी लिख सकते हैं इसका इसका अब ड्राइड फ्रूट या लीप्स तो मायरोजाइलम बालसमाव हो गया इसका और फैमिली हो गया इसकी लेगुमिनोशी जि लू बालसमाव और इसका मार्फोलोजकल कैरेक्टर हो गया मार्फोलोजकल कैरेक्टर की बात करते हैं तो इसमें सवाइडिंग होते हैं कलर आडर टेस्ट यह हैं इसका कलर हो गया यलो इस और आडर हो गया ऐरोमेटिक टेस्ट हो गया ऐरोमेटिक इसका आडर और टेस्ट सेम ही होते हैं ऐरोमेटिक ऐरोमेटिक कलर हो गया येलो और केमिकल कॉंस्टेंट की बात करते हैं तो इसका केमिकल कॉंस्टेंट होता है वेंजाइल दूसरा होता है वेंजाइल तीसरा होता है वेंजाइल सिनना मेट और चौता होता है लास्ट वेंजोईक एसिड तो इसका म chemical constant होते हैं एक्जाम में दो तीन चीजी जो कि पूछा जाती जैसे भार फैमली तीन चीजे और यूज्च वह गया तो यह महेन होते हैं कि किस ड्रग की इस ड्रग की की इसका chemical constant बताएं और वाइलच कल से बताएं और यूज्च बताएं तो आपको सिर्फ इस प्रकार पूछता है तो आप में में इसे लिख सकते हैं जिसे वेंजाइल हो गया वेंजाइल सिन्नमेट हो गया बेंजोईक एसे डोगया यह हो गया इसके केमिकल अवायलिजकल सोर्स मायरोजाइलम बाल्समम तो यह लिख सकते हैं अगर फुल फार्मा को गनोशी बताता है तो आप पूरी लिखेंगे ड्रक, उसके सारे एडिंग सेम टू सेम, अब इसके यूज हो गया, इसका यूज हो गया हमारी एक्सपेक्टोरेंट, दूसरा हो गया एंटि सेप्टिक, और तीसरा हो गया फ्लेवरिंग एजेंट, यानि फ्लेवरिंग एजेंट के दुआरा कि तरह ऐसे यूज करते हैं इसका तो फ्रेंड्स हमारी वीडियो अगर पसंद आई हो तो आप हमारी चैनल को फार्मेसी पॉइंट को सस्क्राइब करें लाइक करें शेयर करें तो इसका नोट्स आप बना सकते हैं अपनी काप्य में नोट कर सकते हैं और लिख सकते हैं अपने एक्जाम के लिए तैयार करें ठीक है कमेंट शेयर जरू करिए